अस्सलाम वालेकुम everyone, I hope you all are doing well. आज का लुक है round glittery cut crease with angel winged eyeliner. अच्छा, cut crease के नाम पे बहुत सारे लोग घबरा जाते हैं, उनको लगता है कि शायद ये बहुत कोई टफ चीज़ है, लेकिन ऐसा है नहीं। जब आप कोई चीज़ करने लग जाते हो तो ऑटोमेटिकली वो आपको ईजी लगने लग जाती है, वो आपके हाथ पे बैठ जाती है और फिर आप उसको ईजीली कर पाते हो।
आईब्रो बनाने का सबसे आसान तरीका ये है कि आप कोई भी आईब्रो पाउडर लो, अगर वो ना हो तो कोई भी डार्क ब्राउन शेड किसी भी आई शेडो पैलेट में से आप वो ले लो और उसके बाद जिस टाइप के आपको आईब्रो पसंद है सेम उसी शेप में आपने एक गाइडलाइन दे देनी है।
हेयर्स बनाने के लिए कोई भी ब्लैक आईलाइनर लें, साथ में कोई बहुत ही बारीक सा आईलाइनर ब्रश, और जिस डायरेक्शन में आपके बाल होते हैं सेम वही डायरेक्शन में आपने स्ट्रोक्स बनाने हैं।
जो लोग आईब्रो ड्रॉ करने में मेहनत नहीं करना चाहते वो इसको स्किप करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। आपको कभी भी आईब्रो फिलिंग करना नहीं आएगी। अगर आपको एक अच्छा मेकअप करना है, आपको क्लाइंट्स पे मेकअप करना है या ख़ुद भी करना है, तो सबसे पहले जो परफेक्शन है वो आईब्रोज़ में होनी चाहिए। कुछ लोग डार्क शेड से आईब्रोज़ फिल कर देते हैं और कुछ लोगों की फिलिंग ठीक से नहीं हुई होती, जिसकी वजह से उनका मेकअप अच्छा नहीं लग रहा होता। इसलिए अगर आपको मेकअप सीखना है तो फिर आपको हर चीज़ आनी चाहिए मेकअप में। उसके बाद आईब्रोज़ नीट कर लेंगे। कोई भी अच्छा सा कंसीलर आपने अप्लाई करना है। आईब्रोज़ नीट करने का तरीका मैं ऑलरेडी बहुत दफ़ा बता चुकी हूँ। कंसीलर अप्लाई करने के बाद ब्यूटी ब्लेंडर के साथ उसको अच्छे से ब्लेंड करें। कंसीलर को ब्लेंड करने के बाद अब आ रही है इसको सेट करने की। सेट करने के लिए कोई भी ब्रश लें और फेस पाउडर या कोई भी आपके पास लूज़ पाउडर है उसके साथ आपने इसको अच्छे से सेट करना है ताकि ये क्रीज़ ना करे। अच्छे से सेट करने के बाद अब बारी आती है लैश लाइन ड्रॉ करने की। लैश लाइन पहले ड्रॉ करने का फ़ायदा ये होता है कि आपको पता चल जाता है कि अब आपका लिड एरिया कौन सा है जिस पे आपने मेकअप करना है।
अब बारी है क्रीज़ को डिफ़ाइन करने की। क्रीज़ डिफ़ाइन करने के लिए हम कोई भी न्यूड आई शेडो लेंगे जिसको हम ट्रांजिशन शेड भी बोलते हैं। इसके साथ हम ब्लेंडिंग स्टार्ट कर देंगे।
थोड़ा थोड़ा शेड लेके आपने क्रीज़ को बिल्डअप करना है।
थोड़ा थोड़ा शेड ऐड करने से ये होता है कि लुक बहुत स्मूथ हो जाती है, एक 3D इफ़ेक्ट आना शुरू हो जाता है। अगर आप एकदम से ज़्यादा आई शेडो ले लोगे तो वो मैसी भी हो सकता है। अब बारी आती है आउटर और इनर कॉर्नर की, उस पर हमने लाइट पर्पल शेड यूज़ करना है। यहाँ पे भी सेम प्रोसीजर है, थोड़ा थोड़ा शेड लेके इसको बिल्डअप करते जाएं आप, लेकिन हल्के हाथों के साथ। इसके बाद फिर से सेम ब्रश लेना है जिससे हमने अपनी क्रीज़ बनाई थी, उसी से बस इसके एजेस को अच्छे से मज़ीद ब्लेंड कर देना है। ये प्रोसीजर दो से तीन बार आपने रिपीट करना है। पर्पल शेड ऐड करते जाएं, साथ उसको ट्रांजिशन शेड के साथ ब्लेंड करते जाएं। मुझे इसको बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है, थोड़ा सा लाइट ही रखना है, तो मैं इससे ज़्यादा मज़ीद इसमें और शेड ऐड नहीं करूँगी। अब बारी है मेन स्टेप की, यानी कि क्रीज़ को कट करने की। अब कोई सा भी आप पतला सा लाइनर ब्रश लें, उस पर कंसीलर लगाएं और उसके साथ क्रीज़ को कट करें। फ्लैट ब्रश यूज़ नहीं करना, फ्लैट ब्रश प्रो लेवल पे यूज़ किया जाता है। ये वीडियो बिगनर्स के लिए है, तो इसीलिए मेरी कोशिश यही है कि आपको आसान तरीन हैक बताऊँ जिससे आप इजीली कोई भी लुक क्रिएट कर पाओ।
जैसे ब्लेंडिंग को थोड़ा सा टाइम देना पड़ता है, सेम वैसे ही क्रीज़ को कट करने के लिए भी थोड़ा सा आपको टाइम देना पड़ता है। जल्दबाजी इसमें बिल्कुल नहीं करनी होती। जितना आप रिलैक्स होके क्रीज़ को कट करोगे उतनी ही वो स्मूथ नज़र आएगी। क्रीज़ को कट करने के बाद आपने फ्लैट ब्रश की हेल्प से पूरी लिड को अच्छे से कंसीलर के साथ दोबारा से क्लीन करना है। कंसीलर अप्लाई करने के बाद अगेन ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से इसको अच्छे से ब्लेंड करेंगे। सेम प्रोसेस के साथ अगेन से कंसीलर को पाउडर के साथ अच्छे से सेट करना है। सेट करने के बाद आपने कोई सा भी फ्लैट ब्रश लेना है, उस पर आपने गोल्डन शिमरी शेड लेना है और लिड पे अच्छे से अप्लाई करना है। जितना एरिया हमने कट किया हुआ है बस वहीं पे अप्लाई करना है। इसके बाद अगेन आपने वही ब्रश लेना है जिस पे हमने पर्पल शेड लगाया हुआ था, उसके साथ इसके एजेस को अच्छे से ब्लेंड कर देना है। कैमरा ऑफ हो गया था, इस वजह से वो पार्ट रिकॉर्ड नहीं हो पाया। इसके बाद बारी आती है एंजल विंग्ड आई लाइनर की। लाइनर अप्लाई करने का तरीका काफ़ी सिंपल है, लोअर लैश लाइन के साथ साथ लाइनर को अप्लाई करना है। विंग बनाने के लिए इसको आउटर कॉर्नर की तरफ थोड़ा सा ड्रैग करेंगे और वहाँ से ऊपर वाली लाइन को नीचे वाली लाइन के साथ मिला देंगे। मैं यहाँ पे आईलाइनर को थोड़ा सा और थिक करूँगी। अगर आपको पतला आईलाइनर पसंद है तो आप इसको एज इट इज़ रहने दें। इसके विंग को मैं थोड़ा सा लैश लाइन के कॉर्नर से भी बाहर निकाल के इसको थोड़ा सा थिक करूँगी। तो लाइनर मेरा लग चुका है। इसके बाद अब मैं लैशेज़ बनाऊँगी और लैशेज़ बनाने के बाद हम इस पर ग्लिटर अप्लाई करेंगे। अच्छा, क्रीज़ को कट करने के बाद जो मैंने उस पर गोल्डन आई शेडो लगाया था उसको मज़ीद इन्हांस करने के लिए मैं प्रेस्ड ग्लिटर लगाऊंगी। तो ये है आज की फ़ाइनल लुक। उम्मीद है आपको कुछ ना कुछ सीखने को ज़रूर मिला होगा। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।